वैसे chikki या तिल पट्टी आपने बहुत तरीके की ट्राई की होगी या मार्केट से भी लाकर खाई होगी। आज आपके साथ हम तिल और मूंगफली की chikki की रेसिपी शेयर करने वाले हैं। बहुत ही आसान तरीके से एकदम परफेक्ट बनेगी। पहली बार बनाएंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी अच्छी लगेगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं मेज़रमेंट की। तो यहाँ पर हमने एक कटोरी के जितना सफ़ेद तिल लिया हुआ है। आप कोई कटोरी या कप का मेज़रमेंट साथ में ज़रूर रखें, उससे हमारी रेसिपी एकदम प्रॉपर परफेक्ट बनती है। तो ये सफ़ेद तिल हैं, इसको अच्छे से साफ़ करके पानी से धुलकर धूप में सुखा लिया है और ये बहुत ही अच्छे से साफ़ हो चुके हैं। तो देखिए, तो आप किसी कटोरी या कप से माप कर लेंगे ना तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसमें मूंगफली या तिल कोई इसका रेशियो नहीं है कि आपको ये कम या ये ज़्यादा लेना है। आप इसमें मूंगफली ज़्यादा रख सकते हैं, तिल कम कर सकते हैं या दोनों बराबर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने 250 ग्राम के जितना सफ़ेद तिल लिया हुआ है और 150 ग्राम के जितना मूंगफली लिया हुआ है। तो मूंगफली को ना हमने पैन में डालकर ड्राई रोस्ट कर लिया था चार से पाँच मिनट के लिए। और जब आप मूंगफली को भून लें तो उसको रगड़ कर उसका छिलका हटा लीजिएगा। तो मूंगफली को हमने भून कर इसका छिलका हटा लिया है इस तरीके से। तो मूंगफली को रोस्ट करने का वीडियो क्या ही दिखाना है ना, वो तो बहुत सारी रेसिपीज़ में हमने दिखाया हुआ है, इससे ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी भी हो जाती। तो इसमें कुछ खास नहीं होता है, बस आप इसको पैन में डाल के भून लीजिए और फिर रगड़ कर इसका छिलका हटा लीजिए इस तरीके से। तो 250 ग्राम तिल, 150 ग्राम मूंगफली, टोटल होगा 400 ग्राम के जितना। तो 400 ग्राम ही हम गुड़ का भी इस्तेमाल करेंगे, तो इसीलिए मेज़रमेंट आप ज़रूर ध्यान में रख के बनाइएगा। तो चलिए सबसे पहले क्या करना है, मूंगफली को तो हमने भुना हुआ था ना, तो अब सबसे पहले हम तिल को भून लेते हैं, क्योंकि इसका कच्चापन भी हमें निकालना है। और जब ये थोड़े से भुने हुए होते हैं ना तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, बहुत बढ़िया सी खुशबू भी आती है इससे। तो इसीलिए इसको तीन से चार मिनट के लिए हमने भून लिया है, ड्राई रोस्ट ही इसे करना है। और अब ये देखिए थोड़ा इसका कलर भी चेंज हो चुका है, बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। इसे धीमी आंच पे ही कीजिएगा, हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं भूनिएगा, वरना ये जल जाएंगे बहुत जल्दी से, तिल जो है वो जल भी जाता है। तो अब इसको हमने दूसरे बर्तन में निकाल लिया है। थोड़ा सा इसे हम ठंडा होने देते हैं, क्योंकि अगर गर्म पर इसका हम पाउडर बनाएंगे ना तो क्या होता है, इसका जो ऑयल है वो भी रिलीज़ होने लगता है। तो अब यहाँ पर सबसे पहले हम मूंगफली को क्या करते हैं, दरदरा पीस लेते हैं। बहुत फाइन पाउडर नहीं बनाना है, थोड़े बड़े इसके चंक्स होने चाहिए। तो मूंगफली को हमने पीस लिया है और सेम उसी जार में हमने तिल को भी डालकर पीस लिया है। तो ये लीजिए, तिल और मूंगफली दोनों को हमने दरदरा ही पीसा है, तो इसका टेक्सचर इसी तरीके का होना चाहिए।
तिल भी आप देख सकते हैं, आपको थोड़े साबुत तिल भी नज़र आ रहे होंगे और जो मूंगफली को हमने पीसा है, यानी कि जो peanut होता है, उसके भी आपको टुकड़े इसमें साफ नज़र आ रहे होंगे। तो बस ऐसा ही टेक्सचर हमें चाहिए था। अब हम एक पैन लेंगे और इसमें हम डालेंगे जैगरी, यानी कि गुड़। तो जितना हमने तिल और मूंगफली लिया था, टोटल 400 ग्राम थे दोनों को मिलाकर, तो उतना ही हम गुड़ का इस्तेमाल करेंगे। और यहाँ पर हम दो कलर का गुड़ इस्तेमाल कर रहे हैं, पीला वाला और ये जो डार्क ब्राउन होता है ना, ये वाला। कोई इसका रेशियो नहीं है, आप चाहें तो दोनों गुड़ को इस तरीके से मिलाकर बना सकते हैं या तो फिर चाहें आप केवल पीले वाले गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच इसमें देसी घी डालेंगे और गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे और गुड़ को हम मेल्ट होने देते हैं। जब हम दो तरीके का गुड़ को मिक्स करके बनाते हैं ना, तो टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आता है, बस कलर थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा दिखता है। जब ये पीला और भूरे रंग वाला गुड़ मिलाते हैं ना, तो कलर बहुत ही बढ़िया आता है इसका। और कोई रीज़न नहीं है, आप इसको केवल सिंपल एक गुड़ से बना सकते हैं। तो चाशनी को पकते हुए तीन से चार मिनट का टाइम हो चुका है। अब इसको हम चेक कर लेते हैं, मतलब गुड़ को पूरा मेल्ट हुए तीन से चार मिनट हुआ है और देखिए काफ़ी अच्छे से इसमें बबल्स आ रहे हैं। तो इसको अब हम चेक कर लेते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी स्टेप होता है इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो अब इसकी हम बॉल्स बनाएंगे और आप देख सकते हैं कि बॉल्स तो बन रही है लेकिन बहुत ही अच्छे से नहीं बन रही है। ये देखिए हल्का हल्का सा गीला लग रहा है और हाथों पे भी थोड़ा चिपक रहा है। तो ऐसा हमें टेक्सचर बिल्कुल नहीं चाहिए होगा। देखिए थोड़ा चीवी सा है ना, तो ऐसा तो बिल्कुल नहीं चाहिए होगा, क्योंकि ऐसे तो लड्डू भी नहीं बनते हैं। तो ये बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं है। तो अब हम धीमी आंच पर थोड़ा सा और पकाएंगे केवल एक से डेढ़ मिनट के लिए। तो इस तरीके से आप बीच-बीच में चेक ज़रूर करते रहें अगर पहली बार बना रहे हैं, जिससे कि कोई गलती ना हो और आपका सामान वेस्ट भी ना हो। तो अब यहाँ पर डेढ़ मिनट के लिए हमने और पका लिया है और अब इसको हम वापस से फिर से चेक करेंगे, क्योंकि इसकी जो चाशनी होती है ना, वो लड्डू के कंपैरिजन एकदम डिफरेंट होती है। क्योंकि लड्डुओं के लिए जो बॉल्स हमें बनानी होती है वो थोड़ी सॉफ्ट बॉल्स चाहिए होती है, लेकिन जो हम chikki या तिलपट्टी बनाते हैं उसकी जो चाशनी होती है ना, उसको चेक कैसे करना होता है, ये देखिए एकदम कड़क हमें चाहिए होता है, जैसे कि वो कैंडी होती है, टॉफ़ी होती है ना, बिल्कुल क्रिस्टल टाइप, वैसा ये टूटने चाहिए। ये देखिए जब आप इसको तोड़ेंगे ना तो इसमें से कट्टी की टूटने की आवाज़ आती है। यही एक परफेक्ट तरीका होता है जिससे आप इसको चेक कर सकते हैं। तो अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो 30 से 40 सेकंड के अंतराल पर आप चाशनी को चेक करते रहें, जिससे कि कोई प्रॉब्लम आपको ना हो बनाने में। और देख सकते हैं ना कितने बढ़िया से ये टूट रही है, बिल्कुल एकदम क्रिस्टल की तरह। तो ऐसी ही चाशनी एकदम परफेक्ट होती है chikki बनाने के लिए। इस तरीके से आप मूंगफली, रामदाने कोई भी chikki बनाएंगे, यही एक तरीका होता है। तो अब तुरंत फटाफट अब हमें सारे काम करने होंगे आगे के, क्योंकि अब ये बहुत ही जल्दी से सेट हो जाएगा। तो इसको डालेंगे इसमें तिल और जो मूंगफली को पीस कर रखा था, और गैस की फ्लेम को तुरंत बंद कर देंगे, क्योंकि अगर बंद नहीं करेंगे ना तो गुड़ में भी कड़वाहट आ जाती है और ये बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा, जो कि खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है।
तो अब इसे गैस को ऑफ़ करने के बाद तुरंत फटाफट से मिक्स करेंगे और ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा कलर आ चुका है ना। तो जब दो गुड़ आप मिक्स करके बनाएँगे ना तो बहुत ही अच्छा लगता है कलर। थोड़े से भुने हुए तिल इसमें और ऐड कर देते हैं। ये साबुत हैं, ये पिसे हुए नहीं हैं। इससे लुक देखने में बहुत ही बढ़िया आता है। तो अब इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं और जब आप ये सारा तैयारियाँ करें ना तो उसके पहले से जिसमें आपको तिल को या पट्टी बनानी हो, जैसे चॉपिंग बोर्ड हो गया या किचन सेल्फ को अच्छे से क्लीन कीजिए, किचन सेल्फ पे भी फैला सकते हैं या कोई थाली या प्लेट ले लीजिए। तो यहाँ पर हमने चॉपिंग बोर्ड लिया हुआ है, उस पर थोड़ा सा घी लगाकर ग्रीस कर लिया है। अब ये सारा बैटर इसमें डालेंगे और इसे हम अच्छे से फैला देंगे। तो आप देख सकते हैं ना कितनी जल्दी से सेट होने लगा है, एकदम थोड़ा सा सख्त होना भी स्टार्ट हो चुका है। तो ये काम आपको बहुत ही जल्दी से करना होगा, इसमें थोड़ी भी लापरवाही नहीं चलेगी। तो अब इसे अच्छे से हम स्प्रेड कर लेते हैं। तो वैसे चिक्की आपको जितनी पतली या जितनी मोटी रखनी हो वो आपकी चॉइस है। अगर बहुत पतली चिक्की पसंद हो तो बहुत पतला इसको फैला लीजिएगा। तो चलिए अब थोड़े से सफ़ेद तिल ऊपर से डाल देते हैं और इसको फिर से चिपका देते हैं। ये देखने में ना बहुत अच्छा लगता है इस तरीके का। आप चाहें तो इस टाइम भी बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट भी इसमें डाल सकते हैं, वो भी अच्छे लगते हैं खाने में। और अब इसको हम थोड़ा सा स्पैचुला से फैलाएँगे, फिर हल्का सा ना इसमें बेलन चला देंगे, जिससे कि ये थोड़ा सा पतला हो जाए। वैसे ये चिक्की हम बहुत ज़्यादा पतली नहीं बना रहे हैं, आप चाहें तो आप इसको बहुत पतला भी बना सकते हैं। तो अब ये देखिए थोड़ा सा हार्ड होने लगा है, इसी टाइम पे हम इसमें कट भी लगा लेंगे, क्योंकि अगर ये सूख जाएगा तब फिर आप इसको कट नहीं कर पाएँगे, फिर तो आपको हाथ से तोड़ना पड़ेगा। तो वैसे क्या फ़र्क पड़ता है, खाना तो है ही है तोड़ कर ही, लेकिन फिर भी वीडियो के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा तो आपको कटिंग करके दिखानी ही पड़ेगी ना थंबनेल वगैरह के लिए। तो ये देखिए अब इसको हमने मार्क्स लगा लिए हैं और इसको हमने थोड़ी देर के लिए रख दिया था और ये काफ़ी अच्छे से सेट हो गई है, बहुत ही ईजिली निकल भी रही है। तो ये जो तिल चिक्की है, तिल पट्टी आप इसको बोल सकते हैं, तिल मूंगफली की, बहुत जल्दी सेट हो जाती है ये। तो हमने इसको तब भी आधे घंटे रखे थे और देख सकते हैं ना कितने बढ़िया से ये निकल रही है और खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी है ना कि बिल्कुल आपको लगेगा ही नहीं कि आपने इसे घर में बनाया है या मार्केट से लाया है, किसी को पता नहीं चलेगा। और तोड़ने के अंदाजे से भी आप देख सकते हैं। तो भाई मुझे तो इतनी खुशी हो रही थी इसको निकालने में ना कि मेरी खुशी की वजह से कुछ ये टूट गए। तो आप इतनी खुशी बिल्कुल ज़ाहिर नहीं कीजिएगा। और ये देखिए कितने अच्छे से पीछे की लेयर देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त लग रही है ना। कोई इसमें चिपचिपापन नहीं है, बहुत ही अच्छे से। और ये देखिए जहाँ से मैंने कट किया था उधर की साइड देखिए कितने अच्छे से कटिंग हुई है और बहुत ही बढ़िया लग रही है ये। तो इसे तोड़कर भी आपको हम दिखाएंगे। तो इस तरीके से आपको बना, आप बना सकते हैं अपनी तरफ़ से हमने पूरी कोशिश की है कि बहुत ही आसान तरीके से इस रेसिपी को बनाकर दिखा पाएँ। उम्मीद करते हैं आपको समझ आई होगी और ट्राई करने के बाद ये रेसिपी आप ज़रूर इसका फीडबैक शेयर कीजिएगा। उम्मीद उम्मीद करते हैं कि आज की रेसिपी आपको आई होगी पसंद। तो वीडियो को लाइक और शेयर अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस तरीके की बहुत सारी रेसिपीज़ आपको हमारे चैनल पर मिल जाएँगी, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। और हम मिलते हैं ऐसी ही एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।